नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको मैच से रिलेटेड हर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की पूरा कोशिश करूंगा, जिसकी मदद से आप एक बेहतरीन फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में कामयाब होंगे। After toss, pitch report, playing 11, कुछ फर्दर अपडेट, ये सभी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सभी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। इस चैनल पर मैं हर रोज़ इंपॉर्टेंट मैच को डिटेल्स एनालाइज करके कवर करता हूँ और स्टैटिकली एंड लॉजिकली प्रेडिक्शन देता हूँ, जिसकी मदद से आप ना सिर्फ स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए इस चैनल के साथ subscribe करके जुड़े रहिएगा। शुरुआत करते हैं yorkshire और derbyshire के बीच में टी ट्वेंटी ब्लास्ट का मैच प्रेडिक्शन जो खेला जाने वाला है फोर्थ जून फोर पी एम। कहाँ पर? हेडिंगली लीड्स पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। हेडिंगली लीड्स पर जो पिच रहता है ना, वो शुरुआत में पेसर को थोड़ा मदद मिल सकते हैं, मतलब शुरुआत में थोड़ा बाउंस आपको देखने को मिल जाएगा और थोड़ा स्विंग भी आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन गेम जैसे आगे प्रोग्रेस होते जाएगा तब पिच और भी बैट्समैन के लिए प्रेफरेबल होते जाएगा। और ऐसे भी हेडिंगली एक हाई स्कोरिंग वेन्यू है, यहाँ पर आपको अच्छा खासा रन बनते हुए देखने को मिल जाएगा। डोमेस्टिकली यहाँ पर 59 टी ट्वेंटी मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने 37 टाइम्स और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने 21 टाइम्स मैच ऑन किया है। फर्स्ट इनिंग्स की एवरेज स्कोर की बात करें तो 180 है, हाईएस्ट स्कोर yorkshire के नाम है 260 और लोएस्ट स्कोर भी yorkshire के नाम है। आप स्कोरिंग पैटर्न भी देख सकते हो, डेढ़ सौ से बिलो 12 times, 150 to 169, 7 times, 170 to 189, 18 times और 190 अबव 22 टाइम्स रन जा चुका है। मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम 190 के ऊपर रन जाता है और 170 के ऊपर भी 18 टाइम्स रन जा चुका है अभी तक। इसीलिए आप समझ सकते हो यहाँ पर आपको मतलब ठीक ठाक रन देखने को मिल जाएगा, बहुत ही अच्छा स्कोर देखने को मिल जाएगा, 180 प्लस इजीली रन देखने को मिल जाएगा अगर बैट्समैन खुद से कुछ खराब ना खेले तो। आप देख लेते हैं रिसेंट कुछ मैच का रिकॉर्ड इस वेन्यू के ऊपर। इस वेन्यू के ऊपर इस साल टी ट्वेंटी ब्लास्ट में yorkshire और लंकाशायर के बीच में एक मैच खेला गया था। फर्स्ट जून yorkshire ने पहले बैटिंग करते हुए 195 किया था और लंकाशायर ने वो रन चेस नहीं कर पाया, लेकिन फिर भी 180 किया था। मतलब दोनों इनिंग्स में आपको 180 प्लस रन देखने को मिला था। फिर से धरम और yorkshire के बीच में एक मैच खेला गया था, उस मैच में पहले बैटिंग करते हुए धरम ने 217 किया था और yorkshire ने 189 किया था। इस मैच में भी आपको दोनों इनिंग्स में ठीक ठाक रन देखने को मिला था। मतलब मैं आपको पहले ही बोला था ये थोड़ा हाई स्कोरिंग वेन्यू है, आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस बैट्समैन के ऊपर कर सकते हो और जो शुरुआत में थोड़ा स्विंग कर लेता है, जो डेथ ओवर में बॉलिंग करने आ सकता है, उस टाइप का बॉलर के ऊपर आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकते हो।
आप देख लेते हैं yorkshire की possible playing eleven with recent form. Adam Lyth के साथ आपको डेविड मालान को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। लेथ का ये रिसेंटली इस सीरीज का फॉर्म है, आप देख सकते हो। एक दो मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया, यहाँ पर थर्टी टू किया, यहाँ पर ट्वेंटी फोर किया, लेकिन इन दोनों मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया। डेविड मालान बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, सिर्फ एक मैच में जीरो पर आउट हो गया, लेकिन ऑलमोस्ट हर मैच में अच्छा खासा स्कोरिंग किया। बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। आप सभी लोग जानते हो डेविड मालान किस टाइप का प्लेयर है। विल लक्सटन नंबर तीन पर आ सकते हैं, पिछला दो मैच खेला और पिछले दो मैच में खास कुछ कर नहीं पाया। शान मसूद नंबर चार पर आ सकता है। शान मसूद भी एक दो मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया और ओवरऑल टी ट्वेंटी में वन फोर्टी फाइव मैच में ट्वेंटी सेवन की एवरेज रहता है। नंबर पाँच पर आपको मैथ्यू रेविस को देखने को मिल जाएगा। रेविस का ये रिसेंटली टी ट्वेंटी का फॉर्म है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं। पिछले तीन मैच में बॉलिंग से कोई विकेट नहीं चटका पाया, लेकिन बैटिंग से वो भरपाई कर दिया था। आप देख सकते हो पिछले मैच में मतलब विकेट लेस किया था, लेकिन बैटिंग से 24 कर दिया था और यहाँ पर भी ठीक ठाक किया था, मतलब डिसेंट पिक होने वाला है। जॉर्डन थॉमसन नंबर छः पर आ सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। इन फॉर्म प्लेयर है, विकेट टेकिंग बॉलर है और विकेट के साथ साथ ये आपको बैटिंग में भी कुछ कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, इसलिए जॉर्डन थॉमसन बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। पिछले मैच में एटीन रन के साथ एक विकेट चटका दिया था, उससे पहले एक रन के साथ एक विकेट, उससे पहले मैच में विकेट नहीं चटका पाया, लेकिन बैटिंग से भरपाई कर दिया था थर्टी थ्री रन बना के। उसके बाद थर्टी सिक्स रन के साथ दो विकेट, मतलब कुल मिला के बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देने वाला है, इंपॉर्टेंट भी होने वाला है। उसके बाद डेविड वाइसी आ सकता है, जो हार्ड हिटिंग बैटिंग आपको करके दे सकते हैं और डेथ ओवर में भी मतलब बॉलिंग करके दे सकते हैं और बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं। आप इसका फॉर्म भी देख सकते हो, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है। दो विकेट यहाँ पर, यहाँ पर ग्यारह रन के साथ दो विकेट, यहाँ पर ट्वेंटी एट, यहाँ पर फिफ्टीन रन के साथ तीन विकेट, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद ट्रीटारसल को आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक ठाक खेल लेते हैं, अच्छा खेल लेता है, लेकिन दिक्कत की बात है बहुत ही नीचे बैटिंग करने आता है, यही दिक्कत की बात है। पिछले दो मैच में बैटिंग नहीं आया, लेकिन पहले दो मैच में बैटिंग किया था और पहले दो मैच में ठीक ठाक किया था और ये विकेट कीपर सेक्शन से भी आपको कुछ पॉइंट देने वाला है, लेकिन दिक्कत की बात है बहुत ही नीचे बैटिंग करने आएगा। उसके बाद आपको बेन माइक को देखने को मिल जाएगा। बेन माइक पिछले दो तीन मैच में ठीक ठाक विकेट चटकाया, आप देख सकते हो, इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है। एक मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट हर मैच पे ठीक ठाक विकेट चटकाया। उसके बाद डॉम बोस को आपको देखने को मिल जाएगा, ये भी ठीक ठाक किया था यहाँ पर, मतलब एक दो मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट हर मैच में कुछ ना कुछ किया, इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है। उसके बाद जेफा चौहान को आपको देखने को मिल जाएगा, ये कुछ खास नहीं कर पाया एक दो मैच को छोड़ के। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो डॉम बोस के साथ आपको बेन माइक और डेविड वाइसी को देखने को मिल जाएगा। डेथ में बेन माइक के साथ आपको जॉर्डन थॉम्सन और डेविड वाइसी भी आ सकते हैं। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर फ्रेशर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, क्योंकि फ्रेशर का फर्स्ट क्लास में रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। अगर खेल सकते हैं इस मैच में किसके जगह, जेफार चौहान के जगह खेल सकते हैं, क्योंकि जेफार चौहान अभी तक तो कुछ खास नहीं कर पाया।
इसी तरीके से कुछ और प्लेयर का भी नाम है, अगर खेलते हैं तो आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं डर्बीशायर की possible playing eleven with recent form. Haider Ali के साथ आपको लुइस रेस को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। हैदर अली पिछले मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया। लुइस रेस का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देने वाला है। पिछले मैच में बॉलिंग से फ्लॉप हो गया और बैटिंग से फोर्टीन किया था। उससे पहले बैटिंग से फ्लॉप हो गया लेकिन बॉलिंग से एक विकेट चटका पाया। फिर से बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दिया, मतलब कुल मिला के बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। वैन मेडिसन का रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हो। कंसिस्टेंसी 50 प्लस स्कोरिंग किया है और एक सेंचुरी भी है इसके नाम। पिछले मैच में 71 नॉट आउट, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, इन फॉर्म प्लेयर है। लुइस डुप्ले का रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेकार चल रहा है, तो ये बड़ा प्लेयर लेकिन फॉर्म कुछ सही नहीं चल रहा है और फर्स्ट क्लास में भी कुछ खास नहीं कर पाया एक दो मैच को छोड़ के। थॉमस वुड को आपको देखने को मिल जाएगा नंबर पाँच पर, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है, ज़्यादा मैच नहीं खेला, सिर्फ आठ ही मैच खेला, फोर्टी की एवरेज है, लेकिन लास्ट दो मैच काफ़ी अच्छा खेला था। पहले मैच में थर्टी सेवन, उसके बाद थर्टी नाइन किया था। इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है, सिलेक्शन परसेंटेज भी कुछ ज़्यादा नहीं है, आपका ट्राम पिक हो सकता है ये। उसके बाद आपको मैट किरनान को देखने को मिल जाएगा विद the ball 29 match में 24 विकेट चटका दिया और बैटिंग से 11 की एवरेज है। रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, एक मैच में एक विकेट चटका लेकिन उसको छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया। पिछले दो मैच में कोई विकेट नहीं चटका पाया। ब्रूक गासेट का भी सेम है, तो ये बड़ा प्लेयर है, ठीक ठाक खेल लेता है, लेकिन बैटिंग करने का उतना मौका नहीं मिलता है, मतलब काफ़ी नीचे बैटिंग करने आता है, यही दिक्कत की बात है। उसके बाद जैक चैपल को आपको देखने को मिल जाएगा, फर्स्ट क्लास में काफ़ी अच्छा किया था और इस सीरीज़ में भी काफ़ी अच्छा किया था, एक मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट हर मैच पे दो तीन करके विकेट चटकाया। मार्क वाइट का रिसेंट फॉर्म उतना कुछ सही नहीं चल रहा है सीरीज़ में, लेकिन इस सीरीज़ से पहले यहाँ पर ओडीआई में ऑलमोस्ट हर मैच में विकेट चटकाया तीन चार करके, और ये फर्स्ट क्लास का रिकॉर्ड है, फर्स्ट क्लास में भी ठीक ठाक विकेट चटकाया था। उसके बाद आपको स्क्रीन शो को देखने को मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट भी हो सकता है। Thirty four T twenty match में फोर्टी फोर विकेट चटका दिया और रिसेंटली हर मैच में एक एक करके विकेट चटकाया, सिर्फ एक मैच को छोड़ के। जामान खान बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले है, ऑलमोस्ट हर मैच में विकेट चटकाया और ये विकेट टेकिंग बॉलर है और पीएसएल काफ़ी अच्छा गया था इसका। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो स्क्रीन शो के साथ आपको जामान खान को देखने को मिल जाएगा और डेथ में यही दोनों आ सकते हैं। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको गासेट को देखने को मिल जाएगा और ट्रिटल सॉल को देखने को मिल जाएगा। इन दोनों का ही सेम है, ठीक ठाक खेल लेता है लेकिन बैटिंग बहुत ही नीचे करने आता है। जिसका टीम पहले बैटिंग करे उस टीम से आप विकेट कीपर को पिक कर लेना, सीधा सा बात है, क्योंकि इन दोनों में से किसी एक को तो आपको लेना ही पड़ेगा। मैं फिलहाल गासेट के साथ ही जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से एडम लेथ इंपॉर्टेंट भी हो सकता है, हालांकि इसका फॉर्म कुछ सही नहीं चल रहा है, लेकिन ये बैटिंग पिच है, यहाँ पर अच्छा कर सकते हैं। मालान बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं, अगर आप चाहते तो डुप्लो को पिक कर सकते हो, है तो ये बड़ा प्लेयर लेकिन फॉर्म अभी तक उस तरीके का नहीं दिखा पाया। इस मैच में अच्छा कर सकता है क्योंकि मैं आपको पहले ही बोला था पिच थोड़ा बैटर के लिए प्रेफरेबल होने वाला है, इसलिए आ, मैं आपको पहले ही बोला था बैट्समैन सेक्शन से आप ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर को पिक कर सकते हो। हैदर अली को आप ग्रैंड लीग में पिक करना, शान मसूद को अगर आप चाहो तो पिक कर सकते हो।
और टॉम वुड का सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है, लेकिन ये आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है। पिछला दो मैच काफ़ी अच्छा गया था, अगर इसको बैटिंग में थोड़ा सा भी प्रमोशन मिलता है ये आपको पक्का रन बना के दे सकते हैं, इसलिए मैं टॉम वुड को आज पिक करके चलता हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन से मैडसन बहुत इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं, Louis Rees, Brevis, Thomson, David Wiese, ये पांचों ऑलराउंडर बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। ये पांचों चाहे बॉलिंग हो या बैटिंग, कहीं ना कहीं से आपको पॉइंट देने ही वाला है, इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से स्क्रीम शो को अगर आप चाहो तो पिक कर सकते हो, ठीक ठाक ऑलमोस्ट हर मैच में विकेट चटका लेता है। मार्क वाट का फॉर्म कुछ सही नहीं चल रहा है। चैपल बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है और मैं जामान खान को पिक करने वाला हूँ। अगर आप चाहो तो बेन माइक को भी पिक कर सकते हो, ये आपका चॉइस है। फिलहाल मैं जामान खान के साथ ही जा रहा हूँ। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें तो आप डेविड मलान को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, अब मैडसन को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, अब लुइस रेस को कर सकते हो और जॉर्डन थॉम्सन को कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।